नमस्कार आप देख रहे हैं आइनन24 आपके साथ मैं हुप्रेदिसिंग बुलिटिन के शुरुवात करते हैं हेड्लाइन्स के साथ बिहार के गया में करेंट की चपेट में आने से दो महलाओं की मौत वहीं दो लोग गंधीर रुप से खायल चतिसगार इंटा के प्रदेश अध्यक्ष संजय सिंग ने कोर्बा में की प्रेस कॉनफरेंस और पंजाग की तरंतारण में जहर देने से तीन लोगों की संदिक दिस्थिती में मौत बिती राद बिहार के गया में चंदोती थाना शेत्र अंतरगत कोर्मा गाउं के पास खेत में बिजली प्रवाहित तार के गिरे रहने के कारण उसके चपेट में आने से महादलित समुदाय के एक ही परिवार के चार लोग बुरी तरह से जुलस गए जिसमें सास और बहु की मौत घटना स्थल पर ही हो गई वहीं एक साल का बच्चा और बच्चे के पिता घायल हो गए जिनका गया के अनुगरह नरायंड मगद मेडिकल कॉलेज सहस्पताल में इलाज किया जा रहा है और दोनों खत्री से बाहर है जारखन के गुडर्मा में जिला परिसद उपाध्ध्यक्ष निर्मला देवी को आ अधिकारी द्वारा टाल मटोल की प्रक्रिया अपना इचा रही है महिला प्रतिनिधी होने के कारण जिला अधिकारी द्वारा उनकी उपेक्षा की जा रही है जिससे जिले के सुद्रवर्ती शेत्र जाने में काफी परिशानी होती है साथ ही जिला परिसद उपाध्यक्ष लिहाजा हकीकत सामने आही गई तीन दिन पूर्व ACB की टीम ने कार्याले के सहायक लिपिक गौरफ कुमार को घूस लेते रंगे हाथों धर्दवोचा कुल मिलाकर देखा जाए तो जिला परिसद कार्याले में ब्रचचार वा कमिशन खोरी अपनी चरम सीमा पर है वहीं बोड की बैठव में डीडी शी के द्वारा बोला गया सीयच के दुकान की धाड़े की रासी से उपादश की नए वाहन की करे किये जाए जो दुकान की रासी साड़े साथ लाग रूपया है और चिला परिसद की स्वें की नीडी लगबख 27 लाग रूपया है कई मां बीट गया लेकिन मेरे नया वाहन अभी तक करे नहीं किया गया जब हम कर्याले आते हैं तो ओटो से आते हैं भींगे आते हैं धूपया आते हैं बहुत सरीकटनाया होती हैं चतिसगड के कोरबा में संचाले ट्रामा सेंटर के डॉक्टरों की टीम ने एक पचपन वर्षिय महला के घुटने का प्रत्यार उपन कर महला को ना सिर्फ चलने के काबिल बनाया साथ ही महला की फाइनेंशियल स्थिती को ध्यान में रखते हुए कम खर्च में इलाज करके मानवता का भी परिच्छ दिया है जहां एक तरफ चिकित्सा का व्यवसाई करण हो चुका है वहें चतिसगड के कोरबा में संचाले ट्रामा सेंटर में मरीजों का इलाज कम खर्च में बहतर किया जा रहा है जो काबिले तारीफ है ट्रामा सेंटर कोरबा शहर के बड़े अ को अनियंत्र भेजा जाता था किन्तु कोरबा में भी हमारे चीम ने 55 वर्षिय महिला के घुटने का सफल ऑपरिशन कर 48 घंटे में चलने के काबिल बनाया है जो महिला हमारे यहां पर 55 वर्षिय महिला मालती भाई भरती हुए थी खर्मोरा की है और उसको क्या है न ऑस्ट् असमर्थ थी तो यहां पर बहुत सारे दिन तक इलाज कराते रही इधर उदो इलाज कराते रही फाइनली वह मेरे पास आई और मैंने देखा तो यह पाया और जांच किया और विस्टिकेशन सारे करा है यह पाया कि उसको जो है गुटना ऐसे दवागोले से ठीक नहीं हो गुटना प्रत्तारपन का प्लाइनिंग किया क्योंकि गुटना प्रत्तारपन एक जटिल सर्जरी वह हमारे पहले नहीं होता था हमको भेजना पड़ता था राइपूर या मेंट्रो सिटी में तो मैंने यह सोचा कि क्यों ना यह इनिशेटिव मैं लूँ और यहां भी यह सर्जरी करूं तो फिर हम लोँ इसकी प्लाइनिंग पूरी की क्योंकि वह गुटना पत्तारपन अपने हाप में एक जटिलतम सर्जरी है जिसमें की प्रॉपर एंगल मैंटिन करना पड़ता है तो यह बताते हुए बहुत खुशी हो रही है कि हम लोग नहीं सक्सेस्फुल उपरेशन किया और इससे इस बात से पता चलता है कि अगले 48 गंटे ऑपरेशन के 48 गंटे बाद मरीज वॉकर के द्वारा चलने लग गया है और तीन हफ़ते में वो लॉंबल एक लाइफ जो है उसको एटलिस पेइन फ्री लाइफ वो लीड करेगा यह बड़ी खुशी की बात है और यह जो सक्सेस है यह पूरी टीम की सक्सेस है यह सब ने मिलके काम किया सब के सक्से करने के साथ एक टीम वोक है और टीम वोक के कारण ही यह सरजरी सफल हो पाया अच्छली क्या होता है कि एक तो उमर होता है उमर का होता है कि जो घुटना आपस में घिसने लगत तो एक तो क्या एज फेक्टर रहता है दूसरा कि फिम्यर्स में कॉमन है इस कंपरेट टू मेल में भी होता है वर महिलावों में इस फ़ड़ा जल्दी होता है इस प्रिवेंट कर सकते हैं यह कुछ-कुछ चीजह यह रहती है वह हैवी वेट हो गया वह प्रिवेंटेबल नह उस सब चीज करना पड़ता है बड़ अगर कोशिश किये अपने सूरों से साफधानी बरते तो निश्य तुरुप से मैं बतादावी साथ बोल सकता हूं कि हम इसको प्रिवेंट कर सकते हैं पंजाब के तरंतारन में गाव कोट मुहमद खान में रहने वाली 26 वर्षे नौजोत कौर और दो अन्य लोगों की संदिग्द स्थिती में जहर के कारण मृत्ती हो गई मृतक महिला के परिजनों ने आरोप लगाया कि नौजोत कौर के पती गुर सेवक सिंग ने अपने रिस्तदारों के साथ मिलकर मृतिका को जहर दिया है नितिका का 6 वर्ष का बेटा भी है नौजोत कौर के परिजनों का यह भी कहना है कि उसके पती गुरसेवक सिंग को शक था कि नौजोत कौर पर भूत प्रेत का साया है इस शक के चलते उसने अपने दो दोस्त अमरित पाल सिंग और सतनाम सिंग को घर पर रखना शुरू कर दिया क्योंकि दोनों खुद को बाबा भी बताते थे इस काम के लिए गुर सेवक ने अमरित पाल सिंग और सतनाम सिंग को 20,000 रुपे भी दिये नौजोद के परीजनों के मताबिक गुर सेवक और उसके मामा ने मिलकर उनकी बेटी नौजोद को जहर दिया और अमरित पाल वसत नाम को भी जहर दिया गया और गुर सेवक सिंग फरार है पलिस मामले की जाच में जुड़ गई है मुंडे का लिया के चवी केंटे राख दागी जार पिया देता अना बूत चड़ेला लांदा कदी उनु बाबेरों सखा लिया ही तुम आतरा मुंड़ाई ने अधना नुमार जूगा जा तुम मार जेंगा अधी मेरे परीट वल्लों वांदे आपी ने अधना नुमार गोईंदाल साहब को ले फाटकर दे उत्तर ए इस थे तैन नुम अधने पाएगे ने जडिह हुंतर कि इन्वेस्टिगेशन है इनननो लोग लोग होस्पीटल लाएगे जित्ते इना तुना नहीं निक रहत हूँ आधा पूलिस कांस्टरबल भी बेटा सजादा यी जड़ पर जो भी तफ्तीश होगी जो चाहिए है फर्दर सी इन्वेस्टिएशन करके सामने ले रहा है इन्टक रेड़ी गुट के 36गर प्रदेश अध्यक्ष संजे सिंग ने कोर्बा में पत्रकार वारता आयूजित कर रेड़ी गुट एवं महाबल गुट के बीच चल रही गुटबाजी का खुलासा करते हुए रेड़ी गुट को असली इन्टक बताया आयोजीत पत्रकार वारता में जिला अध्यक्ष विकास सिंग अजे जैसवाल के साथ इंटक के पदाधी कारी उपस्थित रहे आज जिला इंटक के जो कारसमिती है कोर्बा की उसका जठन किया गया और उसकी घोसना की बेठट में की गया और बत्किये जो बिगत दिनों कुछ रांतियां पहलाई जा रही थे उसके समन्द में हमने अपना फस्थि करन दिया है और हम आज यहां पर पूरे जिले के जो हमारी यूनिया उसके सारे संस्था के प्रमुख लोग पस्थित है इससे साफ जाहिए है कि इंटक पुरी जो बोला जा रहा है कि प्रदेश में दूसरा कोई अध्यक्स बन गया उस पर विरान लगा दिया गया है इसक उनके पास न दूसरा 26 करोर रुपया इंटक के जिलियर फंड में अध्यक्स या पदाधिकारी को रहने के लिए कोई जगह नहीं था वहां उन्होंने दो करोर रुपय खर्च करके गेस्टाउस फ्रीन पार्क में खरीदा है इस तरीके के जो आरोप लगा रहे हैं वह आज बोलते हैं द सब्सक्राइब करने का संजीवा रहती कोई जेश के लीडर नहीं हो अंतर रास्टी है सभीक जगहत के लीडर है और हम सब लोग उनके उपर उनके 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 विश्वास करते हैं चारखन के कोडर्मा जिले के ठाना अंतरगत काकर फूट ग्राम बाली का आवासी विद्याला निर्माणधिन भवन समीप तलाब के नस्दिक जेसी भी मशीन द्वारा मिटी काटकर भवन निर्माण में उपियोग किया गया जिसके कारण उपचार स्थल पर गढधा हो गया जहां पर रंजीत कुमार सिंग का पुत्र शिवम कुमार अपने कुछ साथियों के साथ खेल रहा था जिसके कारण वगढ़े में जागिरा जिसके बाद उसके साथियों ने उसके परिजनों को आकर घटना की सूचना दी जिसके बाद उसके परिजन और ग्रामिन बच्चे को निकालने के लिए पहुँचे काफी मशक्कत के बाद बच्चे को निकाला गया और उसे इलाज के लिए जिले के सदर अस्पताल में लाया गया जहां उसे मृति खुशित कर दिया गया 36 गड़ के कोर्बा में जोती उच्थर मात्मिक विद्धाला में पौधार ओपन एवं साइकल विद्रण का कारिक्रम विद्धायक जैसिंग अगरवाल एवं महापौर रेनु अगरवाल के आतित्थ में संपन हुआ इस उसर पर विद्धायक जैसिंग अगरवाल ने कहा कि वरिक्ष धरा के आभूशन है इसको सहेच कर रखना हमारा करतव है विधायक जैसिंग अगरवाल ने कहा कि आज पर्यावरण की स्थिती अत्यन्त नाजुक दोर से गुजर रही है जगा जगा पेड़ काटे जा रहे हैं ऐसे स्थिती में पौधा लगाना और उसको सहेच का रखना मानोचाती का धर्म है कारिक्रम में महापौर रेणो अगरवाल की हाथो साइकल विद्रण किया गया इस वसर पर शहर अध्यक्ष राजकिशोर प्रसाद सेवा दल के मंडल अध्यक्ष कनहिया सोनी पारुख मेमन संतोश राठोर सहेत काफी संख्या में लोग उपस्ति थे मध्यप्रदेश के बुरहानपूर टेक्स्टाइल एंड ट्रेडर्स असोसियेशन द्वारा बुरहानपूर की सभी टेक्स्टाइल से जुड़ी संस्थाओं के सहीयोग से भारत सरकार द्वारा कपड़े पर लगाए गये जीस्टी कानून को हटाने के लिए एक ग्यापन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एवं भारत सरकार के वितमंत्री अरुन जेटली के नाम SDM को सौपा गया रैले विभिन मार्गों से होते हुए शांतिपूर्ण तरीके से SDM कार्याले पहुची 36 गड़ के जगडलपूर शहर में बढ़ते यातयात ववस्था को सुधारने ट्रैफिक पुलिस ने जागरुकता अभ्यान चलाया है इस अभ्यान के तहट पुलिस शहर के स्कूलों में जाकर छात्रों को पावर पॉइंट प्रेजन्टेशन और लगू फिल्म के माध्यम से यातयात संबंधी जानकारी दे रही है साथ ही सुप्रेम कोर्ट के निर्देशों के पालन हितु यातयात संकेतों का पालन करने सकार्फ पहन कर वहन नहीं चलाने, तीन सवारी नहीं चलने, वहन चलाने के दौरान मुबाइल फोन का उपयोग नहीं करने समेथ हेलमिट के फायदे बता रही है आज हमको बहुत सारी जानकारी मिली कि किस प्रकार हमको चलना चाहिए, रोड में चलते वक्त क्या-क्या ध्यान रखना चाहिए, गाड़ियां आ रही है तो उनको देख करके चलना चाहिए और जगदलपूर के ब्यभस्ता में अभी बहुत सुधार लाने की ज़रूरत है और साथ ही दूसरे लोगों को भी नुकसान कर सकती है आज सर की जो क्लास थी उसमें उन्होंने इतने अच्छे तरीके से समझाया कि हमने किस तरह से ट्राफिक क्रूज को फॉलो करना चाहिए अगर कोई गलत कर रहा है तो हम उसे रोपना चाहिए अभी सिख्षा सत्र 2017 की सुरुवात हुई है उसमें नए नए बच्चे स्कूल में अन्मिशन लेकर के आते हैं और बच्चों को हम सजक करना चाहते हैं यातायात की नियोमा के प्रति इसलिए पुलीस अधिक्षकारीप सर के निर्देश पे राजस्थान के बिजॉलिया कजबे की उम्रदराज महिला के सरबाई यादो का आज सुबा एक सो छे वर्ष की उम्र में निधन होने पर गाजे बाजे के साथ शव यात्रा निकाल कर अंतिम संसकार किया गया उनके पुत्र खेम्चंद यादो ने बताया कि इतनी आयू होने के बाद भी उनकी मा केसर बाई अपने रोजमर्रा के सब ही कारे बिना दूसरों की सहायता के स्वहम करती थी बिहार के शेकपुरा जिले में लगतार बारिश होने से गाउं की स्थिती खराब हो गई है शेकपुरा से महज 3 किलोchlagen की दूरी पर बसा धरमपूर गाउं के गलियों में पानी भड़ जाने के कारण ग्रामिलों को गाउं से बाहर निकलना दूभर हो गया है गाउं से जिला पंचायद पहुचने का एक मातर रास्ता ग्रामिडों का यही है ग्रामिडों ने बताया कि पानी की निकासी के लिए नाला निर्माण को लेकर कई बार जिला प्रशासन से गुहार लगाई गई लेकिन कारवाई नहीं हुई धरंपूर गाउं के वाट सदस्य सुधिर कुमार ने कहा कि मुख्य गली में जल जमाव होने के कारण बच्चों का स्कूल जाना भी बंद हो गया है अली का समस्या है ध्लाई का समस्या है जल जमाव है काफि का गंदा हो गया है गली Democrats इसे की तरह तरह की बिमारियां पहले का संकार और मुख निकास भी यह है जिसमें काफी जल आई एक नज़र डालते हैं देश की सराफा बजार पर आई देखते हैं देश की चुनिंदा शहरों के मौसम के मिजाद आई एक नज़र पर दुनिया की तमाम खबरों को जानने के लिए आप बने रहे हमारे साथ आई एक नज़र पर